Students, C A Karishma Bansal from My Future Academy. आज चालू करते हैं अपन जियो के नए चैप्टर से, जिसका नाम है natural vegetation and wild life. अब यहाँ पे इस चैप्टर में अपन को क्या-क्या देखना है, अपन को ये देखना है इंडिया में किस-किस टाइप के वेजिटेशन मतलब प्लांट्स अवेलेबल है और किस-किस टाइप के वाइल्ड लाइफ अवेलेबल है और अपन को किस तरह से इनको प्रोटेक्ट करना है और किस तरह से इनको कंजर्व करना है। सबसे पहले आते हैं इंट्रोडक्शन पे। India is the one of the twelfth mega biodiversity country of the world. ऐसा बोल रहा है इंडिया जो है ये ट्वेल्थ नंबर पे आता है बायोडाइवर्सिटी के टर्म्स में। बायोडाइवर्सिटी मतलब जिसके पास बहुत अच्छा वेजिटेशन, बहुत अच्छे वाइल्ड लाइफ है। India occupies tenth place in the world about, uh, with about forty seven thousand plant species and fourth in Asia in plant diversity. अगर अपन प्लांट की अलग-अलग स्पीसीज की बात करें, स्पीसीज मतलब समझते हो, प्लांट की स्पीसीज मतलब प्लांट की अलग-अलग वैरायटीज़ की बात करें, तो उसके अंदर अपना जो इंडिया है उसके पास टोटल 47,000 स्पीसीज है, तो वो पूरे वर्ल्ड में टेंथ पोजीशन पे आता है और एशिया में फोर्थ पोजीशन पे आता है। चलो एक बार वापस देखते हैं। India is one of the twelve mega biodiversities of the country. अपनी जो इंडिया है वो जो 12 बायो-, बायोडाइवर्सिटीज़ है पूरे वर्ल्ड में उसमें से एक है। मतलब कौन से नंबर पे वो फिक्स नहीं है, ट्वेल्थ फिक्स नहीं है, बस ऐसा बोला है कि एक ये 12 जो बायोडाइवर्सिटीज़ है, बायोडाइवर्सिटी मतलब जिनके पास बहुत अच्छा वेजिटेशन है, उसमें से इंडिया एक है। इंडिया का टेंथ प्लेस है वर्ल्ड में, जिसमें किसके अंदर, प्लांट स्पीसीज के अंदर कि उसके पास कितने टाइप के प्लांट स्पीसीज है, 47,000, और एशिया में वो कौन से रैंक पे आता है, फोर्थ रैंक पे आता है। 15,000 flowering plants in India constitute 6% in the world's total of the flowering plants. क्या बोल रहे हैं, इंडिया के जो, अ, टोटल 15,000 फ्लावरिंग प्लांट्स है इंडिया में, वो कम से कम पूरे वर्ल्ड के 6% फ्लावरिंग प्लांट के बराबर है। मतलब इंडिया के पास टोटल 15,000 फ्लावरिंग प्लांट है जो पूरे वर्ल्ड का 6% फ्लावर्स के बराबर है। India has also approximately 90,000 species of animal as well as rich variety of fish in its fresh and marine water. India के पास कम से कम 90,000 अलग-अलग वैरायटीज़ ऑफ एनिमल्स है और फिशेस है अलग-अलग वैरायटी की अपने मरीन वाटर मतलब अपने ओशन के अंदर। तो एक बार वापस रिवाइज करते हैं भाई, इंडिया 12 बायोडाइवर्सिटीज़ में से एक है, इंडिया टेंथ पोजीशन पे आती है प्लांट स्पीसीज में वर्ल्ड में और फोर्थ पोजीशन पे आती है एशिया में। 15,000 टाइप के फ्लावर्स हैं इंडिया में और वो टोटल 6% कंस्टिट्यूट कंस्टिट्यूट करते हैं पूरे वर्ल्ड का। टोटल 90,000 टाइप की स्पीसीज है एनिमल और फिशेस की जो बहुत हाई लेवल पे इंडिया के पास अवेलेबल है। A plant community which has grown naturally without human aid is called natural vegetation. अब नेचुरल वेजिटेशन की डेफिनेशन क्या होती है मैं समझाती हूँ।
नेचुरल वेजिटेशन मतलब एक प्लांट का पूरा कम्युनिटी, मतलब प्लांट का पूरा ऐसे ग्रुप जो अपने आप ग्रो कर रहा है, उसको ह्यूमन ने खुद से, मतलब ह्यूमन ने उसके अंदर कोई सीड बोया नहीं है, उसने कुछ फ्लावरिंग मतलब उसने कुछ वाटर वाटर नहीं डाला है, अपने आप ऑटोमेटिकली वो फ्लावर्स ग्रो कर रहे हैं। किसी ह्यूमन इंटरफेरेंस मतलब इंसान का उस प्लांट को ग्रो करने में कोई हाथ नहीं है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम नेचुरल वेजिटेशन बोलते हैं। ऐसा नेचुरल वेजिटेशन जिसको बहुत टाइम तक ह्यूमन ने टच भी नहीं किया है, उसको हम वर्जिन वेजिटेशन बोलते हैं। वापस प्लांट कम्युनिटी जो अपने आप ग्रो हो रही है वो होती है नेचुरल वेजिटेशन। ऐसा नेचुरल वेजिटेशन जिसके बहुत टाइम से वो अनडिस्टर्ब्ड है, मतलब ह्यूमन ने वहाँ पे आके कोई भी एक्टिविटी नहीं की है, वो जैसा है वैसा ही रहा है, तो वो तुम्हारा वर्जिन वेजिटेशन होता है। एक वर्ड होता है फ्लोरा और एक वर्ड होता है फौना। फ्लोरा मतलब जो प्लांट्स को डिटरमाइन करता है, जो प्लांट्स की एक पर्टिकुलर रीजन को डिटरमाइन करता है, उसको हम फ्लोरा बोलते हैं। फौना मतलब जो एनिमल्स के लिए यूज़ किया जाता है वो तुम्हारा फौना होता है। वापस फ्लोरा प्लांट्स के लिए यूज़ होता है, फौना एनिमल्स के लिए यूज़ होता है। ऐसा बोल रहे हैं इंडिया में फ्लोरा और फौना का बहुत अच्छा बायोडाइवर्सिटी प्रेजेंट है और इंडिया बहुत ज़्यादा रिच है इस टर्म में। Relief, climate and ecosystem are the three factors of biodiversity. किसी भी कंट्री में कितना अच्छा बायोडाइवर्सिटी, कितना अच्छा नेचुरल वेजिटेशन या वाइल्ड लाइफ होगा, वो तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है, relief factor, climate and ecosystem. सबसे पहले अपन लोग आते हैं रिलीफ फीचर में। रिलीफ फीचर्स मतलब समझते हो कि लैंड किस टाइप की है, सॉइल किस टाइप का है, ये तुम्हारे रिलीफ फीचर्स आते हैं। अब लैंड के बारे में क्या बोला गया है, देखो किसी भी लैंड का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस होता है कि वहाँ का वेजिटेशन कैसा होगा। रोड पे कभी भी प्लांट ग्रो नहीं करेगा, बट जो माउंटेन्स होते हैं, जो हिली एरियाज होते हैं, वहाँ पे प्लांट हमेशा ग्रो करेगा। तो वो क्या बोल रहे हैं कि रिलीफ फीचर में सबसे पहला लैंड, लैंड पे बहुत ज़्यादा बेस करता है कि आपका नेचुरल वेजिटेशन कैसा होगा, आपकी बायोडाइवर्सिटी कैसी होगी। The nature of land influences the type of vegetation. Fertile land support agriculture while undulating and rough terrain have grassland and woodlands, Uh, which gives shelter to variety of wildlife. देखो क्या बोल रहे हैं कि जो एकदम, uh, the nature of land influences the type of vegetation. आपकी लैंड किस प्रकार की है वो क्या करती है, वो वेजिटेशन किस टाइप का होगा उसको इन्फ्लुएंस करती है। फर्टाइल लैंड जो होती है ना वो एग्रीकल्चर को सपोर्ट करती है। जहाँ पे जो तुम्हारी लैंड है वो फर्टाइल है, वहाँ पे लोग क्या करते हैं, वहाँ पे खेती बाड़ी करते हैं। और अनड्यूलेटिंग और रफ टेरेंस मतलब जो थोड़ी सी रफ लैंड है जहाँ पे फॉरेस्ट वॉरेस्ट है, वहाँ पे तुम लोगों को क्या मिलता है, वहाँ पे तुमको ग्रास लैंड मिलेगी और वुड लैंड जहाँ पे तुमको बहुत ज़्यादा वुड मिलेगा। और वो ऐसी जगहों पे तुम लोगों को क्या मिलेंगे, वाइल्ड लाइफ मिलेंगे। फॉरेस्ट के अंदर जनरली वाइल्ड लाइफ क्या करते हैं, अपना घर बनाते हैं, ठीक है।
सेकेंड सॉइल, सॉइल पे भी डिपेंड करता है कि वेजिटेशन किस टाइप का होगा। सैंडी सॉइल्स होती है ना, उसके अंदर कैक्टस बहुत अच्छे से ग्रो करता है, थ्रोनी बुशेस बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। जबकि वेट और मार्शी सॉइल्स होते हैं ना, उसके अंदर मैंग्रोव्स और है ना डेल्टिक वेजिटेशन बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। और जो हिली स्लोप्स होते हैं उसके अंदर कॉनिकल ट्रीज बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। तो बोल रहे हैं कि जिस तरह का तुम लोगों का सॉइल है ना, उस तरह पर डिपेंड करता है कि तुम्हारा वेजिटेशन कैसे होगा। अगर सैंडी सॉइल है तो थ्रोनी बुशेस मतलब वो कांटे वाले जो आते हैं ना, वो तुम लोग वो वाले सपोर्ट करता है कौन, सैंडी सॉइल। अगर वेट या मार्शली सॉइल है तो मैंग्रोव वेजिटेशन, और अगर हिली स्लोप है और हिली एरिया वाली सॉइल है तो वहाँ पे कोनिकल ट्री ग्रो करेंगे। इस तरह से कोन शेप के ट्रीज होते हैं, क्रिसमस ट्रीज, तो वो ग्रो करेंगे। तो ये तुम्हारे लैंड और सॉइल हुए जो तुमको बताते हैं किस तरह से ये दोनों फीचर्स तुम्हारे क्या करते हैं, तुम्हारी वेजिटेशन के वैरायटी को इन्फ्लुएंस करते हैं। अब आते हैं क्लाइमेट। क्लाइमेट में यहाँ पे अपन को तीन चीज़ देखनी है। एक होता है टेम्परेचर, एक सनलाइट जिसको हम लोग फोटो पीरियड भी बोलते हैं, और एक होता है प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन मतलब रेन के बारे में अपन बात करते हैं। क्लाइमेट में सबसे पहले टेम्परेचर की बात करते हैं। एक पर्टिकुलर एरिया का टेम्परेचर कितना है उस पर डिपेंड करता है कि आप लोगों का वहाँ का वेजिटेशन कैसा होगा। आपकी बुक के अंदर टेम्परेचर, सनलाइट और प्रेसिपिटेशन का एक टेबल दी हुई है, वो मैं तुम लोगों को लास्ट में एक बार समझा दूंगी। पहले अपन लोग टर्म्स में समझते हैं। टेम्परेचर, सनलाइट और प्रेसिपिटेशन। टेम्परेचर मतलब कि किस तरह का वहाँ पे गर्मी है, सर्दी है, ह्यूमिडिटी है, उस पर डिपेंड करता है कि आपकी किस तरह का वेजिटेशन रहेगा। सनलाइट, सनलाइट से भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि वेजिटेशन कैसा होगा। कोई कोई वेजिटेशन ऐसा है जिसको सनलाइट की नीड नहीं है और कोई कोई वेजिटेशन ऐसा है जिसको सनलाइट की नीड है, तो उस पर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा कि आपका वेजिटेशन कैसा होगा। प्रेसिपिटेशन, रेनफॉल भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है रेनफॉल पे भी। जहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होगी वहाँ पे तुमको डेंस वेजिटेशन मतलब बहुत घना जंगल दिखेगा, और जहाँ पे रेनफॉल कम होगी वहाँ पे तुम लोगों को इतना ज़्यादा क्या ये तुम लोगों को फॉरेस्ट और ये नहीं दिखेगा। तो ये तीनों क्लाइमेट के अंदर आ गए। क्या क्या चीज़ें, एक हो गया तुम्हारा टेम्परेचर, एक हो गया तुम्हारा सनलाइट, एक हो गया तुम्हारा प्रेसिपिटेशन। अब आते हैं इकोसिस्टम पे। All the plants and animal in area in interdependent and interrelated to each other in their physical environment, thus forming an ecosystem. Ecosystem मतलब एक पूरा कॉन्टिनेंट जिसके अंदर प्लांट और एनिमल एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं हर चीज़ के लिए, उसको हम क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम बोलते हैं। अपने इकोसिस्टम के अंदर बहुत अलग अलग टाइप के वेजिटेशन और एनिमल लाइफ एग्जिस्ट करती है, इसको अपन बायोमी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बायोमी। ऐसी जगह एक इकोसिस्टम जिसके अंदर अलग अलग डिस्टिंक्ट टाइप के वेजिटेशंस और डिस्टिंक्ट टाइप के एनिमल लाइफ एग्जिस्ट करते हैं, उसको हम क्या टर्म देते हैं, बायोमी। क्या टर्म देते हैं, बायोमी।
अब नेक्स्ट पार्ट में तुम लोगों को देखना है कि फॉरेस्ट का क्या इंपॉर्टेंस है। फॉरेस्ट देखो, फॉरेस्ट एक तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं, मोर ओवर ये अपनी लाइफ को इम्प्रूव करने में, अपने एनवायरनमेंट की क्वालिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करवाते हैं। फॉरेस्ट अगर होते हैं ना तो वहाँ पे जनरली पोल्यूशन भी कम होता है, क्योंकि है ना फॉरेस्ट पोल्यूशन को एब्जॉर्ब करते हैं। दे मॉडिफाई लोकल क्लाइमेट, बारिश को लाने में, बाद में तुम्हारे सॉइल को इरोड होने में बचाने में, फ्लड से बचाने में, इंडस्ट्रीज़ को भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बहुत लोगों को ये लाइवलीहुड प्रोवाइड करते हैं। एनिमल्स के लिए तो ये भाई रहने की जगह है, तो बोलते हैं ना फॉरेस्ट ये सारी चीज़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It controls wind force, wind का जो फोर्स है, टेम्परेचर है, रेनफॉल है, इस सबको भी यही प्रोटेक्ट करता है। ये ह्यूमस प्रोवाइड करता है सॉइल को, और वाइल्ड लाइफ को क्या प्रोवाइड करता है, शेल्टर प्रोवाइड करता है। The natural vegetation in India has undergone many changes due to several factors. ऐसा बोले इंडिया में जो नेचुरल वेजिटेशन है वो बहुत ज़्यादा चेंजेस से गुजरा है because of factors such as demand, अलग अलग डिमांड की वजह से लोगों के आज के टाइम पे ये वेजिटेशन को लेके इतनी ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है कि इंडिया में अब नेचुरल वेजिटेशन धीरे धीरे कम होता जा रहा है। तो नेचुरल वेजिटेशन की अब डिमांड इतनी बढ़ गई है, तो इस केस में अपन को अपने फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत सारे क्या बोले लॉ और एक्ट पास किए गए हैं, जिसके द्वारा अपन के फॉरेस्ट को अपन प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आज अपन ने क्या क्या देखा, इंट्रोडक्शन पार्ट, फ्लोरा फौना के बारे में समझा, रिलीफ फैक्टर्स जिसमें लैंड और सॉइल आता है, climate, temperature, sunlight, precipitation, ecosystem और इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट, ये सारे टॉपिक्स अपन ने आज इसके अंदर कवर किए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को टाइप्स ऑफ वेजिटेशन कवर करवाऊंगी।